Welcome back everyone, welcome to civil services study. UPPSC के टेस्ट सीरीज चल रही है, उसका लाभ उठाते रहिए हर दिन। नेक्स्ट टेस्ट लगाते हैं, टेस्ट नंबर 116, इंपॉर्टेंट होंगे प्रश्न। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दो सेकंड का टाइम मिलेगा एक प्रश्न को पढ़ने के बाद अपना सोच के रखिए कि आंसर क्या होगा। तो आ जाइए, क्वेश्चन नंबर वन है, आज हो गई है एक जुलाई 2020। क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताने के में से कौन सा करेक्ट होगा। खान देश की स्थापना नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के बीच हुई और खान देश की स्थापना मलिक अहमद राजा फारूकी ने तेरह सौ बयासी में की थी। बताइए, देखिए करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो तुगलक वंश के पतन के समय फिरोज शाह तुगलक के सूबेदार मलिक अहमद राजा फारूकी ने नर्मदा और तापी नदियों के बीच तेरह सौ बयासी में खान देश की स्थापना की। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, खान देश की राजधानी आगरा थी और खान देश का सैनिक मुख्यालय असीरगढ़ था। आगरा थी या कहीं और थी? देखिए दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट है, पहला वाला इनकरेक्ट है, तो इसका आंसर हो जाएगा केवल दो, क्योंकि खान देश की राजधानी बुरहानपुर थी। कहाँ पर थी? बुरहानपुर थी और इसका मुख्यालय था असीरगढ़ में। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, पंद्रह सौ बहत्तर में अकबर ने गुजरात को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था और सोलह सौ एक में अकबर ने खान देश को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। पंद्रह सौ बहत्तर में अकबर ने गुजरात को मुगल साम्राज्य में मिलाया और सोलह सौ एक में अकबर ने खान देश को मुगल साम्राज्य में मिलाया। तो बिल्कुल करेक्ट हैं ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों में से कोई एक असत्य है। अगर असत्य नहीं होगा तो डी लगाएंगे हम। चलिए विकल्प ए है, अलाउद्दीन खिलजी ने तेरह सौ तीन में मेवाड़ के गुहिलोत राजवंश के शासक रत्न सिंह को पराजित कर मेवाड़ को दिल्ली सल्तनत में मिलाया था। विजय स्तंभ की स्थापना राणा कुंभा ने चित्तौड़ में की थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछते हैं इसको, किसने की थी ये भी पूछते हैं और कहाँ की थी ये भी पूछते हैं। हमीर देव ने मोहम्मद बिन तुगलक को हराकर पूरे मेवाड़ को स्वतंत्र करा लिया था। उपरोक्त में से कोई भी गलत नहीं है, बिल्कुल उपरोक्त में से कोई भी गलत नहीं है क्योंकि ये सारे के सारे करेक्ट हैं। डी है इसका आंसर, ये सभी कथन सत्य हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। पहला स्टेटमेंट है, खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस में राणा सांगा और बाबर के बीच हुआ, जिसमें बाबर की विजय हुई। और हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर में राणा प्रताप और अकबर के बीच, इसमें किसकी विजय हुई? अकबर की विजय हुई, हार गए राणा प्रताप। तो बिल्कुल ये तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
तो सत्य हैं दोनों के दोनों, सत्य लिखा है ये। खान देश का युद्ध जो 1527 में राणा सांगा और बाबर के बीच हुआ था, जिसमें बाबर की जीत हुई, और हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में राणा प्रताप और अकबर के बीच हुआ था, जिसमें महाराणा प्रताप की हार हुई और अकबर जीत गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। पहला स्टेटमेंट है, मेवाड़ की राजधानी जयपुर थी और जहांगीर ने मेवाड़ को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। मेवाड़ की राजधानी जयपुर थी या चित्तौड़ थी? दूसरा वाला स्टेटमेंट तो करेक्ट है, पहला वाला क्या है? इनकरेक्ट। मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़ थी, जहांगीर ने मेवाड़ को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए, लाल दरवाज़ा मस्जिद का निर्माण निम्नलिखित में से किसने करवाया था? किसने करवाया था? हुसैन शाह ने नहीं करवाया था, इब्राहिम सरकी ने नहीं करवाया था, मोहम्मद शाह द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा? Mohammad Shah, option number A. तो देखिए, लाल दरवाज़ा मस्जिद का निर्माण मोहम्मद शाह द्वारा 1540 में करवाया गया था। इस मस्जिद का प्रवेश द्वार लाल रंग के होने के कारण इस मस्जिद को लाल दरवाज़ा के नाम से जाना जाता है। मोतुपल्ली बंदरगाह है, इसका संबंध निम्नलिखित में से किससे था? मोतुपल्ली बंदरगाह काकतीय से, होयसल से, देवगिरी के यादव से या फिर खानदेव से? किससे संबंधित है मोतुपल्ली बंदरगाह? देखिए ऑप्शन नंबर ए है इसका उत्तर। मोतुपल्ली बंदरगाह का संबंध जिस वंश से है, ये काकते लिखा है, काकते किस नहीं लिखा है, काकते वंश किससे है? काकते वंश से, option number A. Question number nine पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। पहला स्टेटमेंट है, मोहम्मद बिन तुगलक ने 1332 में वारंगल पर आक्रमण किया था और इस आक्रमण में मोहम्मद बिन तुगलक एमबीटी हार गया। देखिए हारा नहीं, जीत गया, जीता था, विजय हुई थी इसकी, तो इसमें करेक्ट केवल एक हो जाएगा, सेकंड वाले को एलिमिनेट कर दीजिए। तो देखिए मोहम्मद बिन तुगलक 1332 में वारंगल पर आक्रमण किया था उसने, और आक्रमण करके रुद्र प्रताप, आक्रमण करके प्रताप रुद्रदेव को बंदी बना लिया था तथा काकतीय वंश को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था। तो विजय हुई थी तभी तो मिला लिया था, वरना कैसे मिला था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, बीवी की मस्जिद निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? कहाँ स्थित है बीवी की मस्जिद? कश्मीर में, नई दिल्ली में, जौनपुर में या फिर बुरहानपुर में? देखिए बीवी का मस्जिद स्थित है बुरहानपुर में। कहाँ स्थित है? Burhanpur, option number A. तो बीबी की मस्जिद बुरहानपुर में स्थित है। इसका निर्माण सुल्तान मुजफ्फर शाह गुजराती की पुत्री ने गुजरात के शिल्पकारों से करवाया था। कहाँ स्थित है बीबी की मस्जिद? बुरहानपुर में।
क्वेश्चन नंबर इलेवन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट क्या कहता है? बहमनी साम्राज्य के ताजुद्दीन फिरोज शाह के साथ विजयनगर साम्राज्य के देवराय प्रथम का युद्ध हुआ था और इस युद्ध को सोनार की बेटी का युद्ध कहा जाता है। देखिए बिल्कुल ये करेक्ट हैं दोनों के दोनों स्टेटमेंट। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो ताजुद्दीन फिरोज शाह के साथ विजयनगर साम्राज्य के देवराय प्रथम का युद्ध हुआ था, जिसमें देवराय पारित हो गए, हाँ सॉरी पराजित हो गए तथा देवराय प्रथम ने अपनी पुत्री का विवाह ताजुद्दीन के साथ कर दिया और इस युद्ध को सोनार की बेटी का युद्ध कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। इंद्रार निम्नलिखित में से किसका वर्णन करता है? एक प्रकार का धर्म उपदेश है क्या? शेखों द्वारा पहना जाने वाला कोई ऊपरी वस्त्र है या फिर विद्वानों एवं धार्मिक लोगों को दी जाने वाली आर्थिक मदद? क्या है इंद्रार? इंद्रार क्या है निम्नलिखित में से? देखिए इंद्रार है एक आर्थिक मदद, धार्मिक नहीं आर्थिक मदद है। तो सल्तनत काल में इंद्रार विद्वानों एवं धार्मिक लोगों को दी जाने वाली क्या है? एक आर्थिक मदद है। सल्तनत काल में इंद्रार विद्वानों और धार्मिक लोगों को दी जाने वाली एक आर्थिक मदद है। और शेखों द्वारा पहना जाने वाला ऊपरी वस्त्र खिरका कहा जाता था। क्या कहा जाता था? ये एक ऑप्शन में है ना, शेखों द्वारा पहना जाने वाला ऊपरी वस्त्र क्या कहा जाता था? खिरका कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से दक्कन की लोमड़ी किसे कहा जाता था? दक्कन की लोमड़ी कलीमुल्ला तो नहीं है, महमूद शाह या फिर अमीर अली वरीद। देखिए कलीमुल्ला नहीं है, महमूद शाह नहीं है, अमीर अली वरीद है। कौन? दक्कन की लोमड़ी किसको कहा जाता है? अमीर अली वरीद को। तो तुर्क सरदार था अमीर अली वरीद को दक्कन की लोमड़ी कहा जाता था। बहमनी वंश का शासक महमूद शाह और उसके शेष उत्तराधिकारी तुर्क सरदार अमीर अली वरीद के कठपुतली शासक बनकर रह गए थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। पहला स्टेटमेंट है, हश्म ए अतरफ सल्तनत काल में प्रांतों की सेना को कहा जाता था। हश्म ए अतरफ सल्तनत काल में प्रांतों की सेना को, और हश्म ए कल्ब सल्तनत काल में दिल्ली की सेना को कहा जाता था। हश्म ए कल्ब, हश्म ए कल्ब दिल्ली की सेना को और हश्म ए अतरफ सल्तनत काल में प्रांतों की सेना को। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में किसको अबला बाबा और जगत गुरु की उपाधि दी गई। किसको दी गई अबला बाबा और जगत गुरु की उपाधि? इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय को। किसको? इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय को दी गई अबला बाबा और जगत गुरु की उपाधि। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, आदिल शाही वंश का शासक इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय विद्वान एवं धार्मिक रूप से सहिष्णु शासक था। गरीबों के प्रति उदार दृष्टिकोण रखने के कारण इसको अबला बाबा एवं विद्वानों का संरक्षण देने के कारण जगत गुरु की उपाधि दी गई थी। किसको? इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय को अबला बाबा और जगत गुरु। तो पंद्रह प्रश्न थे इंपॉर्टेंट अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा एक से दो बार। इस पूरी की पूरी Playlist टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर एक सौ सोलह तक पहुँच सकते हो। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सबका रिवीजन कर डालिए। धन्यवाद।